हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। दोस्तों class-11 physics में जो आपका चल रहा है दोस्तों चैप्टर 6 है ना, इसमें दोस्तों आज एक छोटा सा वीडियो लेकर आया हूं, जड़त्वीय द्रव्यमान और गुरुत्वीय द्रव्यमान में अंतर, है ना। ये दोस्तों 3 नंबर में क्वेश्चन पूछा जाता है, जड़त्वीय द्रव्यमान और गुरुत्वीय द्रव्यमान में अंतर। तो चलिए इसको देख लेते हैं दोस्तों, और इसको अच्छे से तैयार कर लीजिए और आप अपने नोट्स में इसको ऐड कर लीजिए, है ना। और दोस्तों यदि ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना और दोस्तों के साथ शेयर करना। चलिए दोस्तों देखते हैं पहला अंतर। जड़त्वीय द्रव्यमान है क्या दोस्तों? यह किसी वस्तु के जड़त्व की माप है। अब दोस्तों जड़त्व क्या है? जड़त्व क्या है? किसी वस्तु पर हम बल लगाते हैं तो वह स्थित परिवर्तन का विरोध करता है, मतलब एक प्रकार से उसमें कोई ना कोई बल लगता है जिसे हम क्या कहते हैं, जड़त्व कहते हैं। सिंपल सा दोस्तों, जड़त्व एक प्रकार से विरोध करने वाला बल है। जैसे हम किसी वस्तु, कोई मेज पर कोई वस्तु रखी हुई है, हम उस पर धक्का लगाते हैं, उस पर बल लगाते हैं कि वस्तु गति करे, लेकिन दोस्तों बत्ती, वस्तु गति न करते हुए वो स्थिर है, मतलब एक पर, उस पर विरोधी बल कार्य कर रहा है जो उसकी गति का विरोध कर रहा है। तो वहां पर हम कह सकते हैं दोस्तों कि वस्तु पर जड़त्व लग रहा है। तो दोस्तों जड़त्वीय जो द्रव्यमान होता है वह जड़त्व की माप होती है। जबकि दोस्तों गुरुत्वीय द्रव्यमान यह किसी वस्तु पर पृथ्वी द्वारा आरोपित गुरुत्वीय बल की माप है। मतलब दोस्तों कोई वस्तु है, जैसे अपन ऊपर से नीचे कोई वस्तु आ रहा है, गेंद को अपन ने नीचे से ऊपर फेंका, तो दोस्तों जब गेंद नीचे की ओर आता है तो उस पर एक बल कार्य करता है जिसे गुरुत्वीय बल कहते हैं, जो कि पृथ्वी द्वारा लगाया जाता है। तो कितना बल लग रहा है, कितना बल लग रहा है दोस्तों, इसको अपन मापते हैं गुरुत्वीय द्रव्यमान के सहारे से। मतलब गुरुत्वीय द्रव्यमान दोस्तों किसी वस्तु पर आरोपित गुरुत्वीय बल की माप है। चीजें क्लियर हो गई। अब दूसरा नंबर देखते हैं, जड़त्वीय द्रव्यमान का निर्धारण गति के द्वितीय नियम से किया जा सकता है। गति का द्वितीय नियम क्या है दोस्तों? किसी वस्तु पर, अ, लगाया गया बल उसके संवेग परिवर्तन के दर के अनुक्रमानुपाती होता है। ये गति का द्वितीय नियम है और इसी की सहायता से दोस्तों जड़त्वीय द्रव्यमान की हम गणना कर सकते हैं। गुरुत्वीय द्रव्यमान का निर्धारण दोस्तों न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण के नियम पर किया जाता है। न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण नियम क्या है दोस्तों? किन्हीं दो पिंडों के बीच लगने वाला बल उन दोनों पिंडों के द्रव्यमान के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती और बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होती है। तो इसी के आधार पर दोस्तों गुरुत्वीय द्रव्यमान की गणना कर सकते हैं। अगला दोस्तों जड़त्वीय द्रव्यमान जो होता है जड़त्वीय तुला से मापा जाता है। मतलब जड़त्वीय द्रव्यमान हम किससे मापते हैं दोस्तों? जड़त्वीय तुला से मापते हैं। जबकि दोस्तों द्र-, गुरुत्वीय द्रव्यमान हम गुरु-, स्प्रिंग तुला से मापते हैं, ठीक है ना। तो गुरुत्वीय द्रव्यमान की माप स्प्रिंग तुला से की जाती है।
अगला दोस्तों, जड़त्वीय द्रव्यमान की माप आसान नहीं होती, थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, कठिन होता है, जबकि गुरुत्वीय द्रव्यमान की माप आसान होती है, ठीक है ना। तो ये दो तो बहुत ही आसान है दोस्तों। जड़त्वीय द्रव्यमान की जो हम गणना करते हैं जड़त्वीय तुला के माध्यम से मापते हैं और गुरुत्वीय द्रव्यमान को हम स्प्रिंग तुला से मापते हैं। इसका मापना आसान नहीं होता, जबकि इस, इसका मापना आसान होता है। क्लियर? तो ये चार अंतर है यार। छोटा सा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना। चलते हैं दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।